A galaxy next door episode three के स्टार्टिंग में हम एक लड़की को देख पाते हैं जो कि थक हार के रो रही होती है और बोलती है, मुझसे और अब ये नहीं होगा। तभी उसका मास्टर आ जाता है और वो बोलता है, कभी भी गिव अप मत करना। और वो लड़की खुद के मास्टर को देखकर काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाती है। इसके बाद उसका मास्टर उसको मोटिवेट करता है, जिसकी वजह से वो लड़की काफी ज्यादा खुश होती है। फिर हम देख पाते हैं ये सब कुछ तो एक मांगा में होता है जो कि शियोरी पढ़ रही होती है और इसको पढ़ने के बाद शियोरी को ये मांगा काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। देन शियोरी इचिरो के पास आकर वही मांगा के बारे में तारीफ करने लगती है और इस मांगा का नाम है लायन बॉक्सर। फिर शियोरी वही मांगा के बारे में बातें कर रही होती है और वो उस मांगा के बारे में बात करते हुए काफी ज्यादा खुश भी होती है। इसके बाद इचिरो बोलता है, क्यों ना हम लोग हमारे डिस्टेंस को एक बार टेस्ट कर ले। शियोरी बोलती है कि हाँ। इचिरो बोलता है कि इससे हमें पता चल जाएगा कि तुम कितने दूर रहने पर मेरी तबीयत खराब हो जाती है। देन इचिरो बोलता है, पिछली बार तुम मेरे से दो स्टेशन दूर थी जिसकी वजह से मेरी तबीयत खराब हो गई थी। पहले टेस्ट में तुम यहाँ से सिर्फ स्टेशन तक ही जाओगी। ये सुनकर शियोरी बोलती है कि ठीक है तो अभी मैं चलती हूँ और ये बोलकर वो वहाँ से जाने लगती है। फिर हम देख पाते हैं कि शियोरी स्टेशन में पहुंच गई है, लेकिन फिर भी इचिरो को कुछ भी महसूस नहीं होता। ठीक तभी इचिरो को बहुत ही ज्यादा अजीब महसूस होने लगता है। वही दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि शियोरी काफी ज्यादा भीड़ में खड़ी हुई है, जिसकी वजह से उसका मूड काफी ज्यादा ऑफ हो जाता है। देन इचिरो शियोरी से फोन करके बोलता है कि क्या तुम्हारे साथ कुछ हुआ है, जिसमें शियोरी बोलती है कि असल में मैं काफी ज्यादा भीड़ में थी जिसकी वजह से मुझे बहुत ही अनकंफर्टेबल सा फील हुआ। देन अगले सीन में शियोरी घर आ जाती है और वो दोनों एक साथ कॉफी पीते हैं और वही इचिरो बोलता है, शियोरी मुझे लगता है कि तुम्हारे मूड के ऊपर भी मेरा जो पनिशमेंट है वो भी डिसाइड होता है। मतलब कि शियोरी के मूड के ऊपर इचिरो का मूड और उसका हेल्थ भी डिसाइड होता है। जो सुनकर शियोरी बोलती है कि मुझे माफ कर देना और वो काफी ज्यादा उदास हो जाती है। जिसके बाद इचिरो बोलता है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पांच एक्सपेरिमेंट करने के बाद हमें पता तो चल गया कि अगर तुम मेरे से एक स्टेशन दूर रहोगी तो भी कुछ नहीं होने वाला। जो सुनकर शियोरी थोड़ा खुश होती है। फिर इचिरो बोलता है कि चलो अब हमारा दूसरा एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं, जिसमें शियोरी बोलती है कि फिजिकल एक्सपेरिमेंट है ना। इचिरो बोलता है कि हाँ। और वही शियोरी बोलती है, पिछली बार तुमने मेरा हाथ को थोड़ा जोर से पकड़ लिया था, जिसको याद करके इचिरो दुखी हो जाता है और वो बोलता है मुझे माफ कर देना। इसके बाद शियोरी एक मांगा निकालती है और उस मांगा में जो मेन कैरेक्टर और जो मेन फीमेल कैरेक्टर थे वो दोनों जैसा कर रहे थे शियोरी इचिरो को वैसा ही बोलती है करने के लिए, जिसके वजह से इचिरो काफी ज्यादा शर्मा जाता है। लेकिन इचिरो उसको शर्माते शर्माते हुए वो कर लेता है और वो बोलता है इसका सर कितना ज्यादा छोटा और कितना ज्यादा प्यारा है और इसके बाल काफी ज्यादा स्मूथ है। फिर इचिरो अपना हाथ हटा लेता है और वो बहुत ही ज्यादा शर्मा रहा होता है, जो देखकर शियोरी बोलती है तुम्हारा इतना ज्यादा पसीना क्यों निकल रहा है। इचिरो बोलता है कि मैं सिर्फ बहुत ही ज्यादा नर्वस हो गया था। इसके बाद शियोरी और एक चैप्टर निकल कर बोलती है कि मुझे ये भी करना है। फिर इचिरो और शियोरी वो भी कर लेते हैं और इचिरो जो है वो काफी ज्यादा शर्मा रहा होता है और शियोरी के बाल पकड़ने के बाद इचिरो अपने मन में बोलता है इसके बाल कितना ज्यादा नरम है।
इसके बाद शियोरी और एक चैप्टर निकलती है और वो बोलती है, इचिरो मुझे ये भी करना है। और ये देखने के बाद तो इचिरो मानो बहुत ही ज्यादा शर्मा जाता है और वो बोलता है, ये मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट है। वही शियोरी दीवार से जाकर चिपक जाती है और वो बोलती है कि आओ मेरे पास आओ। इचिरो बहुत ही ज्यादा शर्मा जाता है, लेकिन फाइनली वो वो मूव कर ही लेता है। तभी उसके भाई बहन रूम के अंदर आ जाते हैं और वो शियोरी और इचिरो को ऐसी हालत में देखकर बहुत ही ज्यादा शर्मा जाते हैं और शॉक्ड भी हो जाते हैं। वही इचिरो बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है और वो बोलता है, तुम जैसा समझ रहे हो ये बिल्कुल भी वैसा नहीं है। वही बीच में शियोरी आकर बोलती है कि हम दोनों फ्लर्ट नहीं कर रहे थे, हम सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। फिर वो दोनों जैसे जैसे करके उस सिचुएशन को मैनेज कर लेते हैं। फिर इचिरो बोलता है कि अभी का एक्सपेरिमेंट रहने देते हैं और चलो फिर से काम में लग जाते हैं। शियोरी बोलती है कि ठीक है चलो। फिर इचिरो शियोरी को बोलता है, मैं चाहता हूँ कि तुम ऐसी और भी ज्यादा एक्सप्लोर करो और ऐसा भी कोई चीज है जो कि तुम करना चाहते हो। जो सुनकर शियोरी बोलती है, ऐसे तो बहुत सारे चीज है, मैं कहाँ से शुरुआत करूँ। जवाब में इचिरो बोलता है, अगर ऐसी बात है तो तुम उन चीजों को लिख क्यों नहीं लेते। ये सुनकर शियोरी काफी ज्यादा खुश हो जाती है। इसके बाद इचिरो के फोन में माशिरो का कॉल आता है, जो देखकर इचिरो थोड़ा सा शॉक्ड होता है। फिर वो उस कॉल को पिक कर लेता है और वही माशिरो बोलता है, इचिरो तुम्हारा काम बहुत ही ज्यादा अच्छा था। जो सुनकर इचिरो काफी ज्यादा खुश होता है और उसको थैंक यू बोलता है। फिर माशिरो इचिरो को बोलता है, इचिरो मुझे तुमसे और भी कुछ बात करना है। जो सुनकर इचिरो बोलता है कि हाँ बोलो। वही दूसरी तरफ शियोरी जो जो चीज करना चाहती है वो सब कुछ वो एक पेपर में लिखती जाती है। वही हम इचिरो को देख पाते हैं जो कि काफी ज्यादा टेंशन में होता है, क्योंकि माशिरो ने इचिरो को जो नया मांगा है उसका प्लॉट को थोड़ा मॉडिफाइड करने के लिए बोला था। और माशिरो इचिरो को ये भी बोलता है कि मांगा में एक्शन थोड़ा ज्यादा हो गया है, अगर हीरो और हीरोइन के बीच में थोड़ा सा लव रिलेशनशिप हो तो शायद मांगा और भी ज्यादा बेहतर हो सकता है। जो सुनकर इचिरो बोलता है कि ठीक है मैं इसके बारे में सोचता हूँ। और वही माशिरो बोलता है, ठीक है अगर तुम्हारा प्लॉट तैयार हो जाएगा तो मुझे कॉल कर देना। इसके बाद इचिरो काफी ज्यादा उदास हो जाता है और वो बोलता है मतलब कि अभी का जो प्लॉट है वो चेंज हो जाएगा। इसके बाद इचिरो काफी ज्यादा उदास होकर घर को साफ करने लगता है, जो देखकर उसके भाई बहन आ जाते हैं और उससे पूछते हैं क्या तुम ठीक हो। और आपके जानकारी के लिए बता देता हूँ कि इचिरो की बहन का नाम है माची और उसका भाई का नाम है फूमियो। वही दूसरी तरफ हम शियोरी को देख पाते हैं जो कि सब कुछ लिख लेती है और वो काफी ज्यादा खुश होती है। फिर शियोरी इचिरो के पास आती है और वो बोलती है, मैंने अपना टू डू लिस्ट बना लिया है और मेरा जो पहला काम है वो है मैं सबको ग्रीट करना चाहती हूँ। फिर वो इचिरो को ग्रीट करती है और उसको एक चीज भी देती है। फिर इचिरो एक टावल लेकर बोलता है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। और इचिरो शियोरी से ये भी पूछता है, क्या तुम दूसरे लोगों को भी ग्रीट करोगे? जिसमें शियोरी बोलती है कि हाँ ऑफ कोर्स। और ये बोलकर वो वहाँ से दूसरे लोगों को ग्रीट करने चली जाती है। फिर कुछ देर बाद शियोरी इचिरो के पास आती है और वो बोलती है, लेकिन अभी तो घर पर कोई भी नहीं है। वही इचिरो शियोरी को बोलता है, तुम्हें ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। जिसमें शियोरी बोलती है कि नहीं, हम सब एक ही छत के नीचे रहते हैं, हमें एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए। इसके बाद इचिरो बोलता है, लेकिन यहाँ पर जो रहते हैं वो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करना पसंद नहीं करते। जो सुनने के बाद शियोरी थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो जाती है।
और ये देखकर इचिरो शियोरी को एक आइडिया देता है और वो बोलता है क्यों ना तुम एक लेटर और उसके साथ एक गिफ्ट रखकर डिलीवरी बॉक्स में रख दो, कोई भी एक लेटर पाकर काफी ज्यादा खुश होगा। और ये आइडिया शियोरी को काफी ज्यादा पसंद भी आता है। देन अगले सीन में चिबी घर पर आ जाती है और तभी शियोरी भी उसके सामने आ जाती है। फिर वो चिबी को ग्रीट करती है और वो बोलती है इनमें से जो भी गिफ्ट तुमको अच्छा लगे वो तुम ले सकते हो। जिसके बाद चिबी सैन एक लॉन्ड्री डिटर्जेंट ले लेती है। फिर हम देख पाते हैं उस घर के जितने भी नेबर्स है उनको शियोरी का गिफ्ट और लेटर मिल जाता है। अब अगले दिन सुबह जब शियोरी ब्रेकफास्ट के लिए आती है तो सभी नेबर्स ने उसके गिफ्ट के जवाब में व्हाइट बोर्ड में शियोरी को थैंक यू बोला है, जो देखकर शियोरी काफी ज्यादा खुश होती है। अब अगले सीन में इचिरो मांगा का प्लॉट सोचे जा रहा होता है और वो काफी ज्यादा टेंशन में होता है क्योंकि उसको कुछ भी आइडिया नहीं आता। तभी पीछे से माची और शियोरी इचिरो को इतना ज्यादा स्ट्रेस में देख लेते हैं। तभी उनके घर में एक लड़की आती है जिसे देखकर माची सेन काफी ज्यादा खुश हो जाती है और इसका नाम मोका होता है। और ये बोलती है मैंने अपना काम खत्म कर लिया और मैंने डिजर्ट भी बनाया, तो सोचा ये क्यों ना तुम लोगों के साथ शेयर किया जाए। फिर मोका शियोरी को देख लेती है और वो बोलती है क्या तुम यहाँ पर नहीं हो? जवाब में शियोरी हाँ बोलती है और वही मोका बोलती है मैं भी पहले यहाँ पर रहा करती थी और मेरा नाम मोमोका मोरिकुनी है। तभी वहाँ पर इचिरो आ जाता है और वो बोलता है मोका तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? जिसमें मोका बोलती है मैंने डिजर्ट बनाया है, चलो एक साथ खाते हैं। फिर वो सब एक साथ वही डिजर्ट को खाने लगते हैं और शियोरी को वो डिजर्ट काफी ज्यादा पसंद भी आता है। और फिर माची सैन शियोरी को बोलती है कि मोका सैन इचिरो का चाइल्डहुड फ्रेंड है और मोका सैन ने इचिरो के कमीशनिंग एडिटर के साथ शादी किया है। तभी इचिरो बोलता है मैं ऐसे ही उसको मौका बुलाता हूँ। और इचिरो मौका को ये भी बोलता है कि शियोरी अभी मेरी करंट असिस्टेंट है। ये सुनने के बाद मौका बोलती है मैं भी एक मांगा आर्टिस्ट हूँ। तभी इचिरो बोलता है कि यही तो ऑथर है लायंस बॉक्सर का, और ये मांगा एपिसोड के शुरू में शियोरी पढ़ रही थी। और ये सुनने के बाद तो शियोरी काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाती है। और फिर शियोरी ये भी बोलती है मैंने आपका मांगा पढ़ा है और वो काफी ज्यादा अच्छा है, क्या मुझे आपका एक ऑटोग्राफ मिल सकता है? इसके बाद शियोरी अचानक से मौका से पूछती है कि क्या आपको कोई असिस्टेंट की जरूरत है? जिसमें मौका सन बोलती है कि नहीं मुझे कोई असिस्टेंट की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें एक पार्ट टाइम जॉब दिला सकती हूँ, क्या तुम्हें सॉफ्टवेयर में ड्रॉ करना आता है? जिसमें शियोरी बोलती है कि नहीं मुझे नहीं आता। फिर मोकासन बोलती है मेरे पास एक एक्स्ट्रा आईपैड है, क्या तुम्हें वो चाहिए? वो थोड़ा पुराना हो गया है लेकिन तुम उसमें प्रैक्टिस कर सकती हो। जिसमें शियोरी बोलती है कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत ही ज्यादा अच्छी हो। इसके बाद शियोरी इचिरो से पूछती है क्या तुम भी मोकासन के पहले असिस्टेंट हुआ करते थे? जिसमें इचिरो बोलता है कि हाँ मैंने उसके लिए एक बार काम किया था। अब अगले सीन में मौका घर जा रही होती है और जाने से पहले मौका इचिरो से पूछती है क्या तुम अभी थोड़ा बेहतर फील कर रही हो, क्योंकि माची-सन ने मुझे टेक्स्ट किया था कि तुम बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस फील कर रही हो। ये सुनकर माची-सन बोलती है कि अरे ये तो एक सीक्रेट था, तुमने इसको क्यों बता दिया? जिसके बाद इचिरो बोलता है कि हाँ मुझे अब बेहतर फील हो रहा है। इसके बाद शियोरी भी मौका को गुड बाय बोलती है, जिसमें मौका बोलती है कि तुम मुझे मेरे पहले नाम से ही बुला सकते हो।
और फिर थोड़ी देर सोचने के बाद शियोरी बोलती है, तुम्हारा नाम मोमोची है है ना? इसके बाद मौका वहाँ से चले जाती है और सभी उसको बाय बाय करते हैं। लेकिन यहाँ पर शियोरी थोड़ा सा उदास होती है। अब अगले सीन में इचिरो अपने मांगा के प्लॉट के बारे में काम कर रहा होता है और काम करते हुए वो सोचता है, मौका मुझे हमेशा चीयर अप करने आती है। और इचिरो ये भी बोलता है, मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहा कि मैं उसके जैसे बन पाऊंगा या नहीं, लेकिन मुझे हमेशा हार्ड वर्क करना चाहिए। और ये बोलते बोलते तभी उसको बहुत ही ज्यादा अजीब सा फीलिंग होना शुरू हो जाता है और वो समझ जाता है ये शियोरी की वजह से ही हो रहा है। जिसके बाद वो शियोरी के रूम में जाता है और शियोरी से पूछता है, शियोरी क्या तुम्हें कुछ बुरा फील हो रहा है? और हम शियोरी को देख पाते हैं जो कि काफी ज्यादा उदास होती है। देन वो दोनों घर के बाहर जाकर बैठ जाते हैं और शियोरी बोलती है, मौका एक बहुत ही ज्यादा अच्छी पर्सन है। जो सुनकर इचिरो बोलता है, लेकिन इसमें गलत क्या है? फिर शियोरी बोलती है, मुझे ऐसा लगता है कि मौका तुम्हारे लिए स्पेशल है, जिसके वजह से मैं थोड़ा डिप्रेस्ड थी। जवाब में इचिरो बोलता है कि हाँ, क्योंकि वो मुझे हमेशा हेल्प करती है, लेकिन मौका सन तो शादीशुदा है, तुम मेरे और मौका के बारे में ऐसा कुछ मत सोचो। जिसमें शियोरी बोलती है, लेकिन मुझे पता नहीं है कि मैं डिप्रेस्ड क्यों फील कर रही हूँ, मुझे बहुत ही ज्यादा खराब लगता है जब तुम दोनों बहुत ही ज्यादा क्लोज होते हो, ऐसा क्यों होता है? तुम दोनों ही तो बहुत ही ज्यादा अच्छे हो, मुझे ऐसा हेट नहीं करना चाहिए, क्या मैं जेलस हूँ? फिर शियोरी इचिरो के सामने घूमकर बोलती है, क्या मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ? और ये बोलने के बाद तो शियोरी काफी ज्यादा शर्मा जाती है और वो बहुत ही ज्यादा ब्लश भी करती है और वही इचिरो तो और भी ज्यादा ब्लश करने लगता है। इसके बाद शियोरी खड़ी होकर बोलती है कि तुम कुछ भी मत बोलना, गुड नाइट। और ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। और जाने से पहले वो ये भी बोलती है, क्या यही प्यार है? और दूसरी तरफ इचिरो बोलता है, ये तो बहुत ही ज्यादा क्यूट है, रुको रुको रुको, मुझे शांत होने की जरूरत है, प्लीज मुझे शांत होने की जरूरत है। और ठीक इसी के साथ ही हमारा एपिसोड थ्री खत्म हो जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। उससे पहले ये एपिसोड काफी ज्यादा लेट आया है, इसलिए मुझे माफ कर देना, क्योंकि कुछ दिन बाद मेरा एग्जाम है, इसलिए मैं वीडियो में ज्यादा फोकस नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन मैं वीडियोस डेली लाने की कोशिश करूंगा, इसलिए आप टेंशन मत करना। और आप लोग इस वीडियो में ज्यादा से ज्यादा comment भी करना ताकि मैं नेक्स्ट एपिसोड जल्दी ला सकूं और मैं मोटिवेट भी रहूं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।